आप देख रहे हैं दखल न्यूज प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की विरोधियों को खुली चुनावती अपने घोश्रा पत्र में लिखे हम 370 को वापस लाएंगे जंग प्रमुख मुहान भागवत का बड़ा बयान दुनिया में सरवादिक सुखी मुसल्मान भारत में मिलेंगे पूर्व मुखमंद शिवरा सिंग का कॉंग्रेस की घमासान पर निशाना कमानलाथ को डराओ और खाम कराओ की ड़्यूडी मंदी सज्जन वर्मा की भविश्य वाड़ी मोदी और भागवत के बीच बड़ा वैच्यारी छगड़ा होगा और मुखमंति कमानलाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट मैंटिफिसेंट मध्यप्रदेश इसमें प्राम धरातल पर निखेगा प्रधान मंत्री नेरेद मोदी ने खुले मंच से कांग्रेस और अन्य विरोधियों को चिनवति दिया और कहा कि विरोध करने वालों में अगर हिम्मत है तो वे अपना प्रधान मंत्री ने महराष्ट में चुनावी रेली को संबोधित किया और धारा 370 के मसले पर उन्हें चुनवति दी जलगाओं की रेली में प्यम मोदी ने कहा कि वो एक बार फिर फंडविस के नितरत्व में गडबंदन की सरकार के लिए समर्थन मांगने आये हैं इसके बाद प्यम मोदी सकोली में रेली किये प्यम नरन मोदी ने कश्मीर से 370 हटाने का विरोध कर रहे दलों को खुली चुनवति दी है प्यम मोदी ने कहा है कि अगर विरोध करने वाल करने का एलान करने की मांगी है मोदी ने कहा कान खोल कर हमारे विरोधी सुन ले अगर आप में हिम्मत है तो इस चुनाव में और आने वाले चुनावों में भी घोशना पत्र में एलान करें कि धारा 370 वापस लाएंगे आज जम्मू के स्पीर और लालाग के विशह में आप सब्सक्राइब बाते करने वाले लोग अगर हिम्मत है तो अपने चुनावी गोशना पत्र में एलान करें कि भी भाड़ा 370 पैंतिसे जो भाजपाने मोदी सरकार ने हटाई हैं मोदी ने कहा कि जम्मू कश्मीर और लद्दा सिर्फ जमीन का एक टुकड़ा नहीं है वो मा भारती का शीश है वहां का कंड-कंड भारत की शक्ति को मजबूत करता है पीम ने कहा पांच अगस्त को आपकी भावना के अनुरूप भाजपा एंडियस सरकार ने एक अभूत पूर्व फैसला किया ऐसा फैसला जिसके बारे में सोचना भिया संभव लगता था जम्मू कश्मीर में रहने वाले वाल में की भाईयों को उनके अधिकारों से वंचित कर दिया गया था लेकिन अब ऐसा नहीं है पीम ने यह भी कहा कि कश्मीर में सिर्फ आतंक और अलगावबाद का विस्तार हो रहा था संभ प्रमुख ने किसी के प्रती कोई घ्रणा ना होने पर जोर देते हुए कहा कि संभ का उद्देश भारत पे परिवर्दन तथाओं से बहतर भविश्य की ओर ले जाना है इसके लिए देश में पूरे समाज को संगठित करना है ना कि केवल हिंदू समुदाय को उन्होंने कहा यहुदी मारे मारे फिरते थे अकेला भारत है जहां उनको आश्य मिला पार्सी की पूजा और मूल धर्म केवल भारत में सुरक्षित है विश्य के सरवाधिक सुखी मुसल्मान भारत में मिलेगे ये क्यों हैं क्योंकि हम हिंदू हैं इस्थानिये सोव विश्वय ध्याले में आयोजित संग के बुधि जीवी समेलन के उद्गाटन अफसर पर भागवात ने कहा कि समाज को संगठित करने के लिए संगठित काम कर रहा है संगठित समाज के जर्ये की राष्ट का निर्मान समभव है उन्हें कहा हमारी किसी के प्रती कोई घ्रणा नहीं है संग प्रमुख ने कहा कि एक बहतर समाज बनाने के लिए हमें एक साथ आगे बढ़ना चाहिए जो देश में बदलाव ला सके और उसे विकास में मदद दे सके ये हमारी चाहे कि आरेसेस ठपा हट जाए और आरेसेस तथा समाज एक समहू के तोर पर काम करे भारत की विविधता की प्रशन सा करते हुए उन्होंने कहा कि पूरा देश एक सूत्र में से बधा है भारत के लोग विविध संस्कृती भाशाओ भौगौलिक इस्थानों के बावजूद खुद को एक मानते हैं भागवत संग की अखिल भारतिय कारेकारणी की बैठक में भाग लेने के लिए ओरिशा में हैं संग की राष्ट्रे कारेकारणी सहित अन्य कारेकरम नौ दिन तक आयजित होंगे इसमें देश के बिभिन इस्थानों से बुध्धी जीवी तथा संग के प्रचारण भाग ले रहे हैं पुर मुक्मंतरी शिवरा सिंग चोहान ने काम कराओ जोतीरादित सिंध्या कमलनाच सरकार पर किसी ना किसी तरह दवाब बनाते रहते हैं पूर्व मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान ने कहा ऐसा करके कॉंग्रेस नेता कमलनाथ पर दवाब बना कर अपने काम निकल वाते हैं कमलनाथ को डराओ और काम कराओ जब लगा कि सुनवाई कम हो रही है तो गाएं की फोटो खींचे और ट्विट कर दिये बाद में काम हो गया तो कहने लगे सब अच्छा है यह खेल चल रहा है मध्यप्रदेश में देखो यह सब दवाब बनाने के लिए करते हैं और दवाब बना के अपने काम करवाते हैं कमलनाथ को डराओ काम करवाओ MPK नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगाओ ने कमलनाथ सरकार पर तंज कस्तवे कहा कि ऐसी सरकार किस काम की जहां लोग आपस में संबाध ही नहीं रखते और ट्विट करके एक दूसरे से बात की जाती है नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगाओ ने डिगवेजा सिंग और जोतर हैसरी सिंधिया के सरकार को गेरने पर कमलनाथ सरकार पर तंज कसा भारगाओ ने कहा ये आपस में क्या समवाद नहीं कर सकते, टूट करने की क्या जरूबत है भारगव का कहना है प्रदेश में कई मुखमंतरी काम कर रहे हैं कुछ सामने से हैं तो कुछ पर्दे के पीछे से ऐसी सरकार किस काम की जिसमें समवाद ही नहीं है करज माफी हुई नहीं, मुआफ़ा मिला नहीं के लिए कॉंगर्स के सारे बड़े निता करज माफी पर व्यंग और बयान वाजी कर रहे हैं पूर मुखमती शिवरा सिंग चौहान के पौधार उपन मामले की जाश पर गुपाल भारगाउने कहा कई पुराने मामलों में कांगर्स की नीता गोटा ले की बात करते हैं बाद में विधान सवा में कहते हैं के कहीं कोई गड़बड़ी नहीं हुई जो मंतरी आरूप लगा रहे हैं उन्होंने खुदी विधान सवा में इस मामले में क्लिंचिट दी है इन दौर में होने वाले मैगनिफिसेंट मध्य प्रदेश पर भारगाउने कहा आज तक प्रदेश में एक भी जिवा को रोजगार नहीं दिया इस सरकार ने ना किसी को बेरोजगारी बत्ता दिया गया छोटे उद्योग पतियों पर सरकार का ध्यान नहीं है सिर्फ जनता को ब्रमित करने का काम कबनला सरकार कर रही है मध्य प्रदेश के PWD मंत्री सज्जन सिंग वरमा ने कहा कि आने वाले समय में प्रदान मंत्री नरेन मोदी और संग प्रमुक मोहन भागवत के बीच बड़ा वैचारिक जगडा होगा यह जगडा देखने वाला होगा क्योंकि एक ताना शाह कभी दूसरे ताना शाह को बरदास नहीं करता कमलनात के करीबी मंत्री सज्जन सिंग वरमा ने संग और बीजेपी पर हमला बोला वरमा ने कहा आने वाले चार सालों में संग प्रमुक मोहन भागवत और प्रधान मंत्री नरिद मोधी का ऐसा वैचार एक जगडा होगा जो देखने लायक होगा उन्होंने कहा एक ताना शाह दूसरे ताना शाह को बरदास नहीं कर सकता उन्होंने कहा मोहन भागवत के भाशन में अब पहले जैसा नूर नहीं रहा है संग प्रमुक के समझ चुके हैं कि आने वाले दिनों में नरेद मोधी उनसे आगे निकल जाएंगे उन्होंने कहा कि नरेद मोधी की सरकार मोहन भागवत कमपनी की देन है कि कंपनी का फिलाल वक्त हो चलाए शोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद फिराजी रोंगे आप देखते लिए दखल ने हुझा आप देख रहे हैं दखल ने हुझा आप देख रहे हैं दखल ने हुझा ब्रेक के बाद आपका स्वागत है रुक करते हैं लिए ख़वर की ओर किये गए आयोजनों जैसा नहीं है यह सम्मेलन मद्यप्रदेश में निवेशकों के लिए है जो यहां पर रोजगार के अफसर पैदा कर सकेंगे साथ ही मुख्रमंत्र कमलात ने कहा कि जावगा उप्चुनाव में कॉंग्रेस की जीत निश्चित है मद्यप्रदेश सरकार में कैमनेट मंत्री गोविन सिंग ने सिंधिया की शान में जम कर कसीदे पड़े उन्होंने सिंधिया का कर्द कॉंग्रेस की राष्ट्रिय अध्यक्ष सोनिया गांधी के समक च्छे बताया पिछली दिनों कॉंग्रेस नीटा जोतरहजे सिंधिया मंत्री गोविन सिंग के निवास पर बोज़न करने गए थे इससे पहले इन अलग-अलग गुटों के निताओं में जमकर खीचा तानी थी लेकिन अब इनके रिष्टों से बर्फ पिगल रही है लहाजा गोविन सिंग ने बिंड में सिंधिया दौरा किसानों के हक की आवाज बुलंद करते हुए वचंद पत्र को लेकर दिये गए बयान का भी समर्थन किया है और सिंधिया की जमकर तारिफ भी की इस तोरान उन्होंने बीजेपी पर खायाना खाली करने के आरूप लगाए उन्होंने कहा किसानों के हिट में सरकार बहतर काम कर रही है हमने अपने खर्च में कटोदी की है ताकि बाड़ पिडितों और किसानों की मदद की जाए और वही सा निकाल गए खर्चा काट के बज़त का पहले हम किसानों के देंगे पूर्मंती बीजेपी नेतन नरुत्त मिश्रा पूर्मुकमति शिवरा सिंग के बचाव में सामने आये मिश्रा ने कहा शिवरा सिंग का जीवन बेदाग है कांगरेस हमेशा उन पर आरुप लगाती रही है पूर्मंती नरुत्त मिश्रा मद्यप्रदेश के पूर्मुकमति शिवरा सिंग चोहान के बचाव में उतरे हैं उन्होंने शिवरा सिंग चोहान की जीवन को बेदाग और निशकलंग बताया वनमंत्री उमंग सिंगार ने शिवरा सिंग चोहान और पूर वनमंत्री शेजवार पर बष्टाशार के आरूप लगाकर ई-ओ-डबलू में जाच कराकर दोश्यों को दंड दिलाने की बात कही थी उमंग सिंगार के दस महीने बाद पौधा रूपन की जाश पर अंदर उत्तों मिशा ने सवाल उठाए और कहा कि चरत हत्या की राजनीती के लिए कॉंगरे सरकार ऐसा कर रही है मान नर्मदा की धारा अविरल और कलकल बहती रहे इसके लिए शिवराज सिंग चौहान ने पौधा रूपन का विराट अभियान चलाया था दस महीने बाद अगर कोई व्यक्ति गड़े गिनने जाएगा ऐसा पूनीत काम के मान नर्मदा की धारा कलकल और अविरल बहती रहे उसमें ब्रक्षा रूपन का अभियान था देखो मित्र शिवराज सिंग्जी का जीबन बेदाग और निसकलक रहा है कांगरेस ने हमेशा उनकी चरितत्या की कोशिश किये पर हर चीज में इन दस महीने में इनने जितनी बाद पार ठीत्या की कोशिश की हर वार खोदा पार निकली चुईया वाली इस्तिती रही एक भी आरोप सिद्ध नहीं कर पाई ये दस महीने के अंदर पूरे दस महीने हो गए इनको आरोप लगाते लाकाते और दस महीने में सिर्फ गड़े मुर्दे उखाड़ें एक हाथ बात ये तो बताने कि इनने कुछ काम किया है कै इन दस महीने के अंदर पूरे कैन रा बैंक अंचल कारियाले ने नौलेज चैम्प कारेकरम का हायोजन किया, श्थिख्षा से जुड़े इस कारेकरम में विविन इसकूल के बच्चों ने भाग लिया, आयोजन में चात्रों के साथ-साथ, कैनरा बैंक की के अधिकारी और करमचारी भी मवजुद रहे। कारेकरम के दोरान गविज कांटेस्ट का आयोजन किया गया, कैनरा बैंक के जनरे मैनेजर राहूल भावे ने बताया केनरा बैंक की तरफ से quiz contest का आयोजन किया जा रहा है जिसमें top पर आने वाले चात्रों को इन नाम भी दिया जाएगा इसके बाद आगे भी उनको contest में भाग लेने का मौखा मिलेगा भावे ने बताया कि इस तरह आयोजन का मुख्य उद्देश बच्चों में बैंक के प्रती जागरुकता लाना है और उनके ग्यान को बढ़ावा देना है मंच का संचालन कर रहे आशोख ने बताया कि कैनरा बैंक का Human Resources Development से भी समध रखता है इसलिए ये कारिकरिम कैनरा बैंक और बच्चों की शिक्षा हितु बहुत ही महत्वापूर्ण है देखिए ये कैनरा बैंक के मैनेजमेंट में एक बहुत अच्छी पहल की है देश भर के लगभग 22-23 शहरों में स्कूल के बच्चों के लिए जो की आटवी से बारवी के बच्चे हैं उनके लिए एक General Knowledge Quiz Competition का आयोजन किया गया है और इसमें बच्चों के लिए काफी आकरशिक पुरसकार रखे गये हैं पहला पुरसकार 50,000 का है दूसरा 30,000 का है और तीसरा 20,000 का है मुख्य उद्देश देखिए इसमें दो हैं एक तो बच्चों को बैंकिंग के बारे में जानकारी मिलेगी दूसरा उनका सामान्य ग्यान बढ़ेगा और बैंक उनके जीवन में किस तरह से योगदान करता है ये भी एक बहुत सहच स्थ से उनको बताने का प्रयात में रहेगा कैनरा बैंक के इस तरह कारिक्रम में मुक्रियातिती के तौर पर स्कूल शिक्षामंत्री प्रभुराम चौधरी ने कारिक्रम की सरहाना की उन्होंने चात्रों के साथ अपने अनुभव भी बाटे प्रभुराम चौधरी ने कहा कि शिक्षा व्यवस्था को सुधारा दा रहा है ऐसे कारिक्रमों से बच्चों को जानकारी प्राफ्ट होती हैं ऑनलाइन ट्रांसफर को लेकर प्रभुरान चौधरी ने कहा कि ऑनलाइन ट्रांसफर से लगभग 32,000 शिक्षकों को फाइदा हुआ है कैनरा बेंक के द्वारा बच्चों को लिए किया जा रहा है बच्चों को नालेज बढ़ाने के लिए उनको एक्सवोजर मिल सकें बेंक की जानकरिया मिल सकें इसलिए बच्चे शुरू सभी बेंक का नालेज उनको रहा है इसलिए अच्छा सरानी कदम है अभी तो देखिए कि जो सिक्षक थे काफी लोग ऐसे थे जो परिवार से दूर थे लगबाग 500 कुल मिशार 800 कुल मिशार हमने पहली बार अनलाइन पॉलिसी के अंतरगत उनको परिवार की करीब जाने का आउसर दिया और मैं आपको जैनकारी देना चाहूंगा आपके 16,000 ऐसे पती पतनी थे जो दूर थे जो पहली बार उनको एक साथ रहने का उनको आउसर मिला है तो इस वज़े से 35 सार सिक्षकों को अनलाइन उनने कहीं भटकना नहीं पड़ा उनका ट्रांसफर हो गया है तो कहीं-कहीं विसंगतियां हुई हैं उनको हम ठीक कर रहे ह ज़ाबव उप्चपनाव को लेकर शिक्षा मंत्री प्रभुराम चौधरी ने कहा कि यह हुग चुनाव में शिध्या गुठ को न कीजिते धिल्याओत गई है वो कारिकर रहे हैं। चुनाव कॉंग्रेस ही चीतेगी पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंग और पूर्व केंद्रे मंत्री सिंधिया के सरकार घेडने को लेकर चौद्मी ने कहा कि सरकार पे कोई दुगदाजी नहीं है प्रदेश में शिक्षिकों की कमी को लेकर प्रवुलान चौद्मी ने कहा क्या दुपी शिक्षिकों की भर्ती होगी ताकि कमी को फूरत यादा सके शिक्षकों को दूसरे कारे में नहीं लगाय जाएगा अगर जरफवई तो दिवखागों से पूश कर फिस शिक्षकों को कारे दिया जाएगा आगे आने वाले समय में प्रदेश की शिक्षा विवस्था सुढ़ेगी इंग्ले शिक्षकों को उसमें नहीं हताय जाएगा के करजे भी मद्रप्रदेश सरकार ने माप किया है इसकूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी इस सिक्षा के घुलवत्ता के सुधार के लिए हम लगातार प्रयास कर रहा है पहले पांच मी और आठ मी की परिक्षा नहीं होती थी हमने लागू की अब इस साल से परिक्षा होगी पांच मी और आठ मी की जिससे सुक्षा में सुधार आएगा बैरागड के सत्संग भवन में विशाल रक्तदान शिविर का आजन किया गया इस मौके पर लगवग 533 रक्तदाताओं ने रक्तदान किया शिविर के आजन का मुख्यों देश जरुरतमन लोगों तक रक्त पहुचाना था संत निरंकारी सत्संग भवन वेरागड में विशाल रक्तदान शिविर का आजन किया गया इससे पूर्व विशाल रक्तदान जन्जागरती पैदल रेली शेहर के मुख्य मार्ग से होती हुई रक्तदान शिविर तक पहुची रेली में भोपाल से वदल बैंड प्रमुख आकरशक का केंदर रहा शिविर में लगभग 533 रक्तदान ने रक्तदान कर मानाप्ता का संदेश दिया सुभा से ही रक्तदाताओं की लंबी-लंबी कतारे लगी हुई थी नियम अनुसार जिनका हेमिगलोविन कम था उनका ब्लड नहीं लिया गया रख्टदान शिविर में मुख्य रूप से संतहिर्दाराम गल्स कॉलेज गल्स हॉस्टिल की चात्राइं साधु वासवानी कॉलेज के चात्रों ने भाग लिया यहां से दिया हुआ एक एक बच्चे का एक एक मा का एक एक बैन का जो यूनिट रक्ट दान जाएगा किसी बे सहारे बच्चे के पिता की रक्षा करेगा यहां से दिया हुआ एक यूनिट किसी मा के बच्चे की रक्षा करेगा किसी बेहन के भाई की रक्षा करेगा किसी बेहन के स्वाग की रक्षा करेगा इस बुलेटने फिलार इतना ही आप देखते रही है दखल निए दखल आपके हत्मी आप देख रहे हैं दखल नियूज आप देख रहे हैं दखल नियूज